नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, घर बनवाना तो वैसे भी अपने आप में एक चैलेंज से कम नहीं है दोस्तों, लेकिन अगर स्थिति हमारे अनुसार सही नहीं है, मतलब कि ये देखिए यहाँ पे एक footing का काम चल रहा है और देख सकते हैं दोस्तों कि मिट्टी कितना ज़्यादा गीला है, ठीक है। और जब बरसात का पानी ऊपर से भरता है तो उसको हम पंप आउट कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन अगर अंडरग्राउंड वाटर नीचे से ही निकलने लगे, चूँकि आप देख रहे हैं कि ये जो घर बनाया जा रहा है बिल्कुल धान के खेत के बगल में है और धान की खेती वहीं होती है दोस्तों जहाँ पे पानी का लेवल एक अच्छा खासा स्तर पे रहता है। तो खेत में इस तरीके का घर जो बनाया जा रहा है तो जाहिर सी बात है वाटर लेवल ऊपर ही रहता है। और जैसे ही हम पाँच से छः फीट की खुदाई करते हैं उसमें दोस्तों पानी निकलने लगता है। आप देख सकते हैं बगल में धान का खेत है और वैसे बरसात का सीज़न अभी अभी ख़त्म ही हुआ है तो अंडरग्राउंड वाटर का लेवल जो है वैसे भी ऊपर आया हुआ है। तो इस केस में दोस्तों footing किस तरह से डालना है ये मैं आज आपको बता, अगर इस साइट का एग्जांपल ले तो इस साइट में कुछ काम जो है वो अच्छा भी किया जा रहा है और कुछ काम जो है वो थोड़ा सा गलत भी किया जा रहा है।
दोस्तों
जैसे कि आप ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पे जो column है, ठीक है, वो चार column आने थे और चारों column को दोस्तों कंबाइन करके दोस्तों एक ही बेड पे दिया जाने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छा काम है।
क्योंकि दोस्तों
हम footing डालते ही हैं सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए। आप किसी भी चीज़ को मान लीजिए किसी नुकीला चीज़ को एक जगह पे रखते हैं दोस्तों तो वो अंदर जाने की कोशिश करेगा, लेकिन उसी नुकीले चीज़ को जो उसका मुहाना है दोस्तों उसको थोड़ा चौड़ा कर देते हैं तो देखते हैं कि वो अंदर नहीं जा पाता है। तो ठीक यही काम हमारा footing का होता है कि जो column होता है ऐसे छोड़ दिया जाए दोस्तों तो वो नीचे की तरफ धंस सकता है। इसीलिए दोस्तों footing करके उसके सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं और यहाँ पे चारों column का जो, अ, footing है दोस्तों उसको कंबाइन कर दिया गया, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा सरफेस एरिया और चारों एक ही यूनिट के तौर पे काम करेंगे। ये चीज़ तो ठीक किया गया।
लेकिन दोस्तों
एक चीज़ गलती किया गया, जो सरिया का जाली बनाया गया है दोस्तों वो डायरेक्ट जो है वो सोलिंग पे ही रख दिया गया है, जबकि होना ये था दोस्तों पहले बालू, उसके बाद ईंट और उसके बाद दोस्तों तीन इंच का कम से कम पीसीसी होता और उसके बाद दोस्तों हमारा ढलाई होता तो वो सही रहता। अब क्या होगा दोस्तों, और इन्होंने, अ, कवर ब्लॉक के नाम पे दोस्तों ईंट का प्रयोग किया है। तो ईंट क्या करता है दोस्तों, एक ईंट से दूसरे ईंट में पानी सोखेगा। उसके बाद क्या होगा दोस्तों कि एक ईंट से दूसरे ईंट और दूसरे ईंट से फिर सरिया तक दोस्तों पानी नीचे से पहुंच जाएगा और वो धीरे-धीरे दोस्तों सरिया में जंग लगाना स्टार्ट करेगा। जब तक रस्टिंग होती है दोस्तों सरिया को कोई भी ज़्यादा असर नहीं पड़ता है, लेकिन जैसे ही कोरोजन स्टार्ट हो जाता है, जो हमारा सरिया है वो सड़ने के बाद पपड़ी बन के उखड़ने लगता है, तो वो धीरे-धीरे दोस्तों इसका डायमीटर कम होने लगता है, पतला होने लगता है और वो धीरे-धीरे दोस्तों लोड बियरिंग कैपेसिटी जो है वो बिल्कुल जो है वो जीरो तक चली जाती है और उस केस में हमारा जो बिल्डिंग है वो धराशायी भी हो सकता है। तो इस चीज़ से बचना चाहिए। पीसीसी करने में बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आता है दोस्तों, जब इतना खर्चा आप कर ही रहे हो तो सही तरीके से बनाइए।
बहुत से मिस्त्री का ये दलील होता है दोस्तों कि आखिरकार जब हम ढलाई करेंगे आरसीसी वाला, उसमें भी तो दोस्तों कंक्रीट रहता ही है। अरे यार, लेकिन जो नीचे से जो हमारा सरिया है और जो पानी का जो नमी का कांटेक्ट है दोस्तों, उसको हटाने के लिए पीसीसी किया जाता है। ये चीज़ मिस्त्री को समझना होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप इस चीज़ को समझेंगे और जब अपना घर बनवाएंगे तो इन सब सारी जानकारियों का इस्तेमाल करेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।